नमस्कार दोस्तों, यदि शाला दर्पण के ऊपर आप लोगों का नाम गलत है और स्पेस से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है। आइए देखते हैं कि कैसे शाला दर्पण के ऊपर हम नाम में स्पेस से संबंधित प्रॉब्लम को चंद सेकंड के अंदर हल कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको गूगल में जा कर के स्टाफ विंडो को ओपन करना है। जैसे ही आप स्टाफ विंडो को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको स्टाफ विंडो का मेन पेज दिखाई देगा। यहाँ से आपको करना है लॉगिन। जैसे ही आप लॉगिन करोगे, जैसे मैंने पहले ही आईडी और पासवर्ड भर रखे हैं, अब मुझे कैप्चा भरना है तो अपने कैप्चा भरते हैं। इसमें कैप्चा भरने के बाद में हम इसे लॉगिन करेंगे। दोस्तों लॉगिन होने के बाद में आप देखेंगे कि इस तरफ हमें स्टाफ विंडो में home, smile to, profile, apply, forms, reports, PSP मान्यता, डीएलडी एग्ज़ाम और आइडेंटिटी वेरिफिकेशन दिखाई देता है। तो दोस्तों हमें आइडेंटिटी वेरिफिकेशन पर क्लिक करना है। इसमें नया टैब खुलेगा आइडेंटिटी वेरिफिकेशन, इसे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको आपकी पर्सनल डिटेल्स और आइडेंटिटी डिटेल वेरिफिकेशन दिखाई देगी। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि यदि नाम में स्पेस के कारण आधार सत्यापन नहीं हो पा रहा है तो इस नाम में स्पेस जोड़कर या हटाकर के कोशिश करें। नाम में स्पेस के अलावा और कोई परिवर्तन मान्य नहीं होगा। इसके उपरांत भी आधार सत्यापन नहीं हो पाता है तो शाला दर्पण विद्यालय लॉगिन पर उपलब्ध हेल्प सेंटर लिंक का उपयोग करना है। तो हम देखते हैं कि शाला दर्पण पर कहीं भी हम अपने नाम को एडिट नहीं कर पाते हैं, ना स्पेस दे पाते हैं। लेकिन यहाँ पर आप अपने नाम के अंदर, जैसे मान लो मुझे यहाँ पर स्पेस देना है तो मैं यहाँ पर स्पेस दे सकता हूँ। आप देख सकते हैं कि ऊपर स्पेस आ गया। और स्पेस देने के बाद में आपको यहाँ पर जो लाल लाइन दिखाई दे रही है यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर पॉपअप आएगा कि आधार वेरिफिकेशन कर्मी के नाम, जन्मतिथि, जेंडर और आधार क्रमांक जो कि पी टेन में दिया हुआ है और आधार कार्ड में अंकित है कि आधार पर होता है। पी टेन में किसी गलत प्रविष्टि के लिए शाला या कार्यालय प्रधान से संपर्क करें। इसी प्रकार आधार कार्ड में किसी गलत प्रविष्टि को आधार कार्यालय ई मित्र केंद्र से सही करवाएं और फिर से इस पर ऑथेंटिकेशन प्रोसेस को संपादित करें और इसे हमें करना है ओके। जैसे ही आप ओके करोगे तो यहाँ पर आधार ऑथेंटिफिकेशन फेल्ड आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि मेरे नाम के अंदर ये प्रॉब्लम नहीं है, मेरे नाम में स्पेस से संबंधित कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर स्पेस से संबंधित प्रॉब्लम होती तो हल हो जाती। अब इसे अन्य तरीके से भी आप देख सकते हैं। मान लो मैं यहाँ से कुछ और परिवर्तन करता हूँ और उसके बाद में मैं इसे दोबारा क्लिक करूँगा तो मेरे पास पहले पॉपअप मैसेज आएगा। इसे ओके करने के बाद में आप देखेंगे तो हमें यह एक पॉपअप दिखाई देता है कि कृपया ध्यान दें, नाम में स्पेस हटाने और जोड़ने के अलावा और कोई परिवर्तन यहाँ से नहीं हो सकते। तो दोस्तों, यदि आपके नाम में स्पेस से संबंधित प्रॉब्लम है तो आप इसे चंद सेकंड के अंदर सही कर सकते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।